नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं padtal duniya bhar ki। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, padtal duniya bhar ki। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। afghanistan में america के पतन के बाद जिस तरह से america को घुटने टेकने पड़े, उसके बाद हमें दिखाई देता है कि पूरे सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया में दूसरे ढंग से कूटनीति अपनी रूप रंग अख्तियार कर रही है। और यह बहुत देखने में दिलचस्प है कि जहां एक तरफ माहौल बहुत टकराव का है, वहीं दूसरी तरफ ये जो तमाम छोटे बड़े देश हैं, यह अपनी समस्या को खुद ही सुलझाने में, पड़ोसी देश से मदद मांगने में लगातार एक दूसरे ढंग का रास्ता निभा रहे हैं। और यहाँ पर america या NATO, इनका प्रभाव या इनकी दखलंदाजी उस तरह से संभव नहीं हो पा रही जिस तरह से पहले होती रही है। शायद यही वजह है कि NATO और america ने दो तीन देशों को निशाने पे लिया है। आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर दो अहम बैठकें हुई हैं। दोनों अहम बैठकों के केंद्र में रूस है। एक तरफ america के शीर्ष अधिकारी, शीर्ष नेता मिलते हैं रूस के अधिकारियों से, रूस के नेताओं से और चर्चा करते हैं Ukraine की। इसके बाद NATO के अधिकारियों की बैठक रूस के अधिकारियों के साथ होती है और इन दोनों बैठकों में दबाव बनाने की कोशिश होती है कि जिस तरह से Ukraine को NATO ने, america ने अपनी पूरी की पूरी रणभूमि बना रखा है, वहां से वह अपने दूसरे ढंग के हस्तक्षेप करना चाहता है, जिसमें रूस दखलंदाजी कर रहा है। रूस एक खड़ा हुआ है दूसरे ढंग से अपनी कूटनीति को आगे बढ़ाने, अपने इलाके को सुरक्षित रखने। उस पर चर्चा करनी और निगाह बनानी बहुत जरूरी है, क्योंकि सबका यह मानना है कि इस तरह का जो पूरा माहौल बना है Ukraine को लेकर 2022 में, इसमें यूरोप में सशक्त हिंसा की दौर हो सकता है। इस पर हमने बातचीत की prabir purkayastha से और जानना चाहा कि ये जो दो अहम बैठकें हुई हैं, इनके पीछे की कहानी क्या है और इसका इस पूरे इलाके पर क्या असर पड़ेगा। आ, प्रबीर, आ, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे उन दो अहम बैठकों के बारे में। आप कैसे देखते हैं उन दो अहम बैठकों को, जिसमें से एक जिनीवा में हुई, एक ब्रसेल्स में हुई। दोनों के केंद्र में रूस है, दोनों के केंद्र में पूरी की पूरी जो कूटनीति रूस के इर्द गिर्द चल रही है वह रही। पहली बैठक जो हुई 9 जनवरी को, जिसमें रूस के अधिकारी और america के अधिकारी एक साथ आए, दोनों देशों के नेता एक साथ आए और उन्होंने चर्चा की। और उसके ठीक बाद 12 जनवरी को रूस और नेटो के अधिकारियों के बीच बैठक हुई और दोनों के केंद्र में जो सैन्य गतिरोध बना हुआ है Ukraine को लेकर, उस पर चर्चा हुई, मिसाइल को लेकर चर्चा हुई। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि जो रूस और अमेरिका के बीच बातचीत हुई है उसे आप कैसे देखते हैं और उसका क्या असर पड़ेगा बाकी जो गतिविधियां चल रही हैं इस पूरे क्षेत्र में उस पर।
देखिए, अगर पूरा क्षेत्र कहे तो क्षेत्र कौन सा है उसको पहले एक बार देखें तो ये रूस और यूरोप के दूसरे देशों के बीच में जो बॉर्डर्स है उसके लेके ये बहस शुरू हुई है, क्योंकि रूस का कहना है कि नेटो हमारे बॉर्डर पे आ चुकी है, जैसे बाल्टिक स्टेट्स में आ चुकी है, पोलैंड में आ चुकी है, रोमानिया में आ चुकी है। अब Ukraine जो कि मॉस्को से बहुत दूर नहीं है, उनकी Ukraine का बॉर्डर मॉस्को से करीब 500 किलोमीटर है, तो वो इस वक्त अगर नेटो में शामिल होता है तो हमारे लिए ये बर्दाश्त के बाहर होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर मिसाइल्स लगाएंगे तो मॉस्को पहुंचने में उसका करीब चार से पाँच मिनट छः मिनट लगता है, तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो ये इससे शुरू हुआ है। उनका एक कह सकते हैं वो रूस ने एक लकीर खींच दिया है जमीन पे कि आप जो है Ukraine को नेटो में नहीं शामिल कर सकते, और उसके साथ साथ ये भी है कि जॉर्जिया, पहले इस बहस हो चुकी है कई साल पहले, जॉर्जिया को नेटो में नहीं शामिल कर सकते, और फिनलैंड नॉर्वे की भी, फिनलैंड और स्वीडन की भी बात इस पे आ चुकी है। तो नेटो के विस्तार के बारे में रूस की जो ऑपोजिशन रही है, विरोध रहा है, कहा कि बहुत पहले से आप हमें ये कहते आए कि नेटो के विस्तार ईस्टवर्ड्स नहीं होगा, और अब जो है ईस्टवर्ड आते आते अब Ukraine तक पहुंचने की संभावना है। तो ये देखते हुए रूस का अब ये कहना है कि हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, आपके ईस्टवर्ड मार्च आप बंद करिए। तो ये जो नेटो कहता है, नेटो के हेड जो है स्टोल्टनबर्ग, वेंडी शर्मन जो अमेरिका का प्रतिनिधित्व कर रहे थे इस रूस की इस मीटिंग, रूस के साथ इस मीटिंग में, उनका कहना है नेटो तो हर देश अपने मर्जी से ज्वाइन करता है, हम कैसे इसको इनकार कर सकते हैं। सवाल नेटो के लिए ये है कि नेटो किस लिए बना है। अगर ये कहे इसका एक डिफेंस के लिए बना है, किसके खिलाफ इसका डिफेंस है? यह नेटो बना है इस वक्त जो है, इस वक्त जो नेटो की बढ़ोतरी है वो रूस को टारगेट करते हुए चल रहा है, ये क्या सच नहीं है क्या? तो ये अगर हम देखें तो ये बिल्कुल इसमें सच्चाई एक इस पे दो राय नहीं है कि नेटो इस वक्त निशाना किया हुआ है रूस को, इधर से, और अमेरिका निशाना बनाया हुआ है चीन को, जिसको इंडो पैसिफिक कहते हैं, उधर से। पर ये इसके टारगेट जो है, नेटो का जो टारगेट है, वेस्टर्न यूरोप, ईस्टर्न यूरोप के देशों को लेके अमेरिका रूस को टारगेट कर रहा है, इस पे कोई दो राय नहीं है। और जितने इनकी एक्सरसाइजेस होते हैं, जितने इनकी सामुद्रिक एक्सरसाइजेस भी हुए हैं, जमीन में, समुद्र में एक्सरसाइजेस रूस को टारगेट किए करके ये एक्सरसाइजेस होते हैं। तो इसीलिए रूस जब कहता है हमारे लिए खतरा है और मॉस्को को इतना करीब आना खतरा है, ये बात सही है। यही चीज अमेरिका ने, आपको याद होगा, बासठ में किया था, जब रूस ने मिसाइल्स रखे थे क्यूबा में, और उन्होंने भी इसलिए मिसाइल रखे थे क्यूबा में क्योंकि वहां पर टर्की में अमेरिका ने मिसाइल्स रखे थे रूस को टारगेट करते हुए, और दोनों मिसाइल्स बासठ के बाद हटा दिए गए थे। न्यूक्लियर मिसाइल्स की मैं बात कर रहा हूं। तो इसीलिए इसका पहले का एग्जाम्पल है। अमेरिका इस अब तक रूस को अपना क्या कह सकते हैं कि कोई इतना बड़ा देश नहीं मान रहा था कि हमें चैलेंज कर सकता है। ओबामा पहले भी कह चुका था ये रीजनल पावर है, इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय पावर के रूप में हम इसको नहीं देखते। पर रूस हकीकत में उसके पास न्यूक्लियर मिसाइल्स है और शक्तियां है, सीरिया में जाहिर कर चुका है उसका ये क्षमता है आज भी अमेरिका को चैलेंज करना।
जी।
रूस का अब कहना यह है कि अगर बात ही करना है तो आप ही से करते हैं, क्योंकि आपकी नीयत क्या है यही बताता है, जताता है कि आप इस वक्त Ukraine में नेटो में नेटो फोर्सेस को शामिल करना लगाना चाहते हैं, वहां पर मिसाइल बैठाना चाहते हैं, तो आपकी नीयत अगर ये रही तो इसमें तो हमारी आपत्ति सिर्फ नहीं होगी, तब हम अपना कदम भी उठाएंगे।
जी।
वो क्या कदम है उन्होंने बताया नहीं।
का स्टेटमेंट आया बैठक के बाद कि यूरोप में नए सशस्त्र संघर्ष का खतरा बहुत तगड़ा है। ये जो बैठक नेटो के साथ हुई उसके बाद कहा गया, और बहुत से अलग-अलग जो आकलन आ रहे हैं इंटरनेशनल मीडिया में भी, वो बता रहे हैं कि ये वार्ता से बहुत कुछ हासिल नहीं हुआ। आपको क्या लगता है कि रूस और अमेरिका के शीर्ष अधिकारियों, शीर्ष नेताओं के बीच जो बैठक हुई और जो नेटो के बैठक हुई, क्योंकि वहीं पर यह घोषणा कर दी गई थी कि अब नेटो अधिकारियों के साथ बैठक होगी रूस की, इसका आउटकम या इसका नतीजा क्या निकला, हम कैसे देखें इन दोनों बैठकों को?
शीर्षक तो पहले बैठक कर चुके थे biden और putin, उससे कुछ निष्कर्ष नहीं निकला था। यही बातचीत हुई थी कि अब इसको फॉलो अप करेंगे, Ukraine की बैठक करेंगे Ukraine पे, और इसके बाद नेटो पे बैठक करेंगे। ये biden और putin की जो वार्तालाप हुआ था, जिसपे तभी लोगों ने कहा था इससे कुछ निकला नहीं, इसका फलस्वरूप ये बैठकें हो रही है।
तो ये बैठक को देखते हुए रूस ने कहा है इससे कुछ निकल नहीं रहा है, तो हमको जो करना है पदक्षेप हम करेंगे। पर नेटो के बैठक में स्टोल्टनबर्ग ने ये कहा है कि हम इस बात पे तैयार है बातचीत करने में कि हमारे मिलिट्री फौज कितना रूस के पास होगा, हमारे एक्सरसाइज जो होगा उसके बारे में हम बात कर सकते हैं, और मिसाइल्स कितने हम वहां रखेंगे उसके बारे में बात कर सकते हैं। और, और एक अहम बात उन्होंने कहा है कि इंटरमीडिएट रेंज जो बैलिस्टिक मिसाइल, वो जो ट्रीटी से अमेरिका हट गया था, हालांकि उसका दोष रूस पे देना चाहता है, पर वो अलग अलग बहस है, अमेरिका उस उस ट्रीटी से बाहर निकल गया था खुद, तो उस ट्रीटी को फिर हम लागू करने के लिए तैयार है। तो ये अगर देखी जाए तो मैं इसको ऐसा नहीं मानता इससे कुछ निकला नहीं है। सवाल है Ukraine को लेके, और Ukraine क्या नेटो का मेंबर बनेगा और उसमें मिसाइल्स बैठा जाएगा या नहीं। जो अघोषित बातें आ रही है, जो घोषणा नहीं हुई है, पर अघोषित बातें जो आ रही है कि अमेरिका अब इसको मान चुका है कि Ukraine को नेटो में अगले दस साल तक वो शामिल नहीं करेंगे। तो अगर यह सत्य है तो मैं ये तो मानूंगा तब कि इस पे कुछ नहीं निकला, ये नहीं है। पर सवाल ये भी है कि इसके साथ साथ एक तरफ तो आप बातें करना चाहते हो, ये तो आप कह रहे हो कि बातचीत से हल करेंगे, दूसरी तरफ अमेरिका जो अपना सबसे बड़ा हथियार इस वक्त इकोनॉमिक सैंक्शंस है, तो इकोनॉमिक सैंक्शंस घोषणा करना शुरू कर दिया, और ये अगर चला तब इस वार्तालाप का कोई मायने नहीं होगा, क्योंकि आप एक तरफ सैंक्शंस लगाएंगे और एक तरफ कहेंगे हम बात करना चाहते करना चाहते हैं, ये परस्पर विरोधी है।
एक चीज और जो इसमें अहम बातचीत में निकल के आया कि रूस के ऊपर दबाव है कि वह अपने जो सैन्य दल है Ukraine की सीमा के पास उसको वापस बुला ले। वह क्या लगता है कि अभी भी एक, और उसको लेकर जो पूरा डिजाइन उन्होंने पेश किया है कि वहां से हटा के यहाँ ले आया जाए ताकि वो टेंशन ईज हो।
देखिए, रूस के पास तो एक हथियार तो है कि Ukraine पर दबाव डालना, और वो इसीलिए भी कि Ukraine की तैयारी थी कि डॉनबास रीजन, जहां रूसी भाषा भाषी वाले सिर्फ नहीं, जो अपने आप को रूसी समझते हैं, उसकी मेजॉरिटी है, उन जगहों पे ऑटोनॉमी इस वक्त है, रूस की एक तरफ से एक उस पर छत्र छाया में वो है, और वहां पर फिर तैयारी हो रही थी वहां पर Ukraine सेना भेजे, जैसे किएव रेजीम रूस कहता है, वो अपना सेना फिर भेजे। ये मिन्स्क एग्रीमेंट के सरासर विरोध में है जो कि 2016 में बनाई गई थी। तो इसीलिए रूस का भी प्रेशर रहा है Ukraine पे। नेटो अगर वहां पर आएगा, सिर्फ Ukraine में नहीं, बाल्टिक्स में है, पोलैंड में है, ऐसे जगहों पर अगर आएगा तो ज़ाहिर है कि रूस वहाँ पर अपने जो मिलिट्री फोर्सेस है वो बॉर्डर के पास ही रखेगा। तो ये कहना कि सिर्फ़ Ukraine के लिए है बिल्कुल गलत है, पर यह बात ज़रूर है कि रूस की सेनाएँ अब उस वक्त वहाँ पर हैं कि बहुत जल्दी अगर Ukraine डॉनबास पे हमला करता तो इंटरवीन कर सकते। ये उनकी चेतावनी है Ukraine की और नेटो की तरफ़ कि आप Ukraine से के साथ मिलके डॉन डॉनबास रीजन को हत हजम नहीं कर पाओगे क्योंकि तब हम आ जाएँगे इसमें। तो वो इसीलिए उसकी तैयारी रूस कर रखी है। और ये बार बार आती है कि Ukraine में रूस हमला करने जा रहा है, हमला करने जा रहा है और इसीलिए हम नेटो के तरफ़ से हम सेनाएँ भेज रहे हैं, उनको सुसज्जित करने के लिए, उनको ट्रेनिंग देने के लिए। ये रूस के मुताबिक कि किसने पहले ताली किसने पहले थप्पड़ मारा, ताली किसने पहले बजाई, एक हाथ से बजाई क्या?
बजाई
तो ये बातें मैं मैं नहीं जा रहा हूँ क्योंकि ये तो लगातार चलता रहेगा। सवाल ये है कि जो बहुत सारे जो विशेषज्ञ हैं इसमें वो कह रहे हैं, नेटो की ईस्टवर्ड मार्च को खत्म करना चाहिए अमेरिका की, अमेरिका को, और रूस के साथ अगर वो इज़्ज़त पूर्वक एक समझौते में नहीं जाएगा तो दुनिया के लिए खतरा है क्योंकि दोनों के पास न्यूक्लियर वेपन्स है। और यूरोप जो कि इससे सबसे बड़ा भुक्तभोगी होगा इसका, यूरोप एक इंडिपेंडेंट कोई भूमिका इसमें नहीं निभा रहा है, वो तो अमेरिका के पीछे इस वक्त पड़ा हुआ है। जो नेटो कह रहा है, अमेरिका जो कह रहा है, चाहे जर्मनी हो चाहे फ्रांस हो, उसकी कोई वॉइस इस बहस में दिखाई नहीं पड़ रहा है। फिर धमकियाँ दी जा रही है कि आप कुछ करोगे तो ये कर देंगे, वो कर देंगे। सैंक्शंस अगर लगाया, सबसे ज़्यादा भुक्तभोगी तो यूरोप होगा, क्योंकि गैस उनका जो बुनियादी ईंधन है वो रूस से आता है।
रूस से आता है जी। आ, सेना की और जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं उस समय वह भी तस्वीरें आ रही हैं कि कजाकिस्तान से रूस की जो सेना है उसकी वापसी की खबरें हैं। आ, हम पहले भी अपनी निगाह हमने आ, बनाई रखी थी कि कजाकिस्तान में किस तरह से आ, पूरा का पूरा एक हंगामा हुआ, हिंसक घटनाएँ हुई। ये जो सेना की वापसी हो रही है जिसे लेकर काफ़ी हंगामा भी था कि रूस ने सेना भेजी और वो पूरा का पूरा जो वहाँ पे एक एंटी गवर्नमेंट मूव चल रहा था उसे कंट्रोल करने की कोशिश की। आज जब वापसी की बात है तो क्या इलाके में कुछ शांति के संकेत हैं?
इसमें कोई दो राय नहीं कि रूस की सेना हालाँकि बहुत कम संख्या में थी, और ये सिर्फ़ रूस की सेना नहीं थी, अर्मेनिया की भी थी और दूसरे मुल्क बेलारूस की भी थी। तो ये बहुत जल्दी जो अनरेस्ट कहते हैं जो वहाँ पर चल रहा था उसको उन्होंने कंट्रोल कर लिया।
रूस और सी दूसरे सीएसटीओ देशों से उन्होंने इसीलिए ट्रूप्स मंगाए थे कि अब साफ है कि उनके जो इंटरनल सिक्योरिटी की जो चीफ है उस पर शक था और इसीलिए शक था कि वो शायद कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं इन चीजों को दबाने के लिए, क्योंकि शुरू तो ये जरूर हुआ था कि इन्होंने ईंधन के दाम बढ़ाए थे, खासतौर से लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो आयतर वहाँ पर लोगों की गाड़ियां चलाने में वो यूज करते हैं, तो उसके दाम दुगना कर दी थी।
इस्तेमाल होता था।
तो एलपीजी जो है हम कहते हैं वो दुगना दाम कर दी, उसीलिए उसका विस्फोट हुआ था, स्वाभाविक भी है। और ये भी है कि Ukraine कजाकिस्तान में बहुत सारे ऐसी चीजें हमने पहले भी चर्चा कर चुके हैं जिस दुनिया में वो बेचते हैं, पर उसका फल कजाकिस्तान के जनता को इतना नहीं मिलती जहां पर उनकी ओलिगार्क्स को मिलती है।
चलिए इस पर हम निगाह बनाए रखेंगे। और यह भी एक सुकून की बात है कि सेंट्रल एशिया पर जो भी हस्तक्षेप हो रहा है पश्चिमी देशों से, उसकी क्रिया प्रतिक्रिया बहुत तेज है और चर्चा बनी हुई है। आगे हम इस पर अपनी बात जारी रखेंगे। दोस्तों, एक तरफ हमें दिखाई दे रहा है कि पूरे के पूरे दुनिया में और ख़ास तौर से वेस्ट एशिया, सेंट्रल एशिया में बहुत तनाव, सशस्त्र हस्तक्षेप, यह सारी घटनाएं हमारे सामने आ रही हैं। वहीं दूसरी तरफ ठीक हमारा पड़ोसी देश पाकिस्तान एक बिल्कुल दूसरे ढंग की मिसाल पेश कर रहा है। पाकिस्तान ने पहली बार नई सुरक्षा नीति बनाई और इस सुरक्षा नीति में उसने निशाने पर रखा भारत को, लेकिन यहाँ अमन का राग गाते हुए उसने कहा कि वह चाहता है कि अगले सौ साल किसी भी तरह का टकराव भारत के साथ ना हो। यहाँ पर यह नीति जो बनाई है इसको ध्यान से देखने की जरूरत है, क्योंकि इसमें किस तरह से आर्थिक राजनीतिक साझेदारी की बात की गई है, दोस्ती को आगे बढ़ाने की बात की गई है, यह एक शुभ संकेत है। ऐसे मौसम में, ऐसे माहौल में जिस समय ओमिक्रॉन से लेकर नफरत का वायरस देश और दुनिया को बुरी तरह से अपने शिकंजे में कस रहा है। शुक्रिया।